हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे किचन Real Bihar Foodie में। आज हम बनाएंगे बिना ओवन और बिना तंदूर के बहुत ही टेस्टी और खास्ता लिट्टी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले इसके लिए हम आटा ले लेंगे। दो से तीन कप आटा है और इसके अंदर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे, थोड़ा सा मीठा सोडा डालेंगे दो तीन चुटकी के बराबर, और इसमें अजवाइन डाल देंगे हाथों से क्रश करके। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब ये मिक्स हो जाए तो इसके अंदर हम मोइन देंगे। इसके अंदर मैं घी डाल रही हूँ और घी डालने के बाद इसे अच्छे से हाथों से मिलाते हुए अच्छा सा अच्छे से मिला लीजिएगा। देखिए इसमें थोड़ा सा और मोइन डाल रही हूँ मैं। इसमें कम से कम पाँच बड़े चम्मच के करीब मोइन डाल रही हूँ और मोइन डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। देखिए, और बन जाना चाहिए ऐसे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए एक आटे का डो तैयार कर लेंगे। देखिए ये थोड़ा टाइट होना चाहिए, ज़्यादा नरम मत कीजिएगा वरना लिट्टी हमारी अच्छे से नहीं बनेगी। अब इसे एक पॉलीथीन में हम डाल देंगे ताकि ये इसके ऊपर पपड़ी ना जमे और इसे अच्छे से लपेट के हम रख देंगे। अब इसके बाद हम अपना भरने के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे अंदर की। इसके लिए हम सत्तू ले लेंगे। ये चने की सत्तू है और मैं इसमें कम से कम डेढ़ कप के करीब सत्तू यूज़ कर रही हूँ। और इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे, प्याज डाल देंगे और देखिए इसके अंदर मैं थोड़ा सा काली मिर्च डाल रही हूँ कूट के, और लहसुन पत्ता है, धनिया पत्ता है और अचार का मसाला है एक से दो चम्मच। और इसमें हरा मिर्च नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैं बच्चों के लिए पहले निकाल लूँगी, उसके बाद हरा मिर्च डालूँगी। इसमें अजवाइन मिला दिया है और थोड़ा सत्तू के हिसाब से नमक डालूँगी मैं। इसमें डेढ़ चम्मच के करीब नमक डाल रही हूँ और थोड़ा सा हींग डाल रही हूँ ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो खाने पे। और इसके अंदर हम डालेंगे सरसों का तेल। ये पका हुआ तेल है, कच्चा तेल नहीं डाल रही हूँ, ये गर्म किया हुआ तेल था। और इसे डालने के बाद हल्का हल्का पानी डाल के अच्छे से देखिए हम इसे मिलाते हुए मिक्स कर देंगे ताकि जो हमारे प्याज और हरी मिर्च धनिया पत्ता इसके अंदर अच्छे से चिपक जाए। अब देखिए मैं बच्चों के लिए अलग से निकाल ले रही हूँ। आप भी बच्चों के लिए बना रहे हो तो ऐसे अलग से निकाल के बनाइएगा क्योंकि बच्चे मिर्च वैसे भी नहीं खाते हैं और फेंक देते हैं, सत्तू भी वेस्ट हो जाता है, खाते नहीं है वो। और अब चलिए सबसे पहले एक कुकर ले लेंगे, प्रेशर कुकर, उसमें हम घी डाल देंगे। घी डालने के बाद घी को चारों तरफ से फैला देंगे, थोड़ा सा ही घी डालना है।
और अब इसे फ्री हीट होने के लिए रख देंगे और इसका रबड़ और सीटी निकाल के रखेंगे हम। अब देखिए, आटे के छोटे छोटे पेड़े काट लेंगे हम। पेड़े काटने के बाद देखिए इस तरीके से हम पेड़े काट लेंगे और एक लोई लेंगे और उसके बाद इस तरीके से गोल करते हुए हम एक से डेढ़ चम्मच इसके अंदर स्टफिंग भर देंगे सत्तू का। और देखिए इस तरीके से दबाते हुए अपने हाथों से अच्छा सा गोल शेप देते हुए हम अपनी लिट्टियों को तैयार कर लेंगे भर के। इसी तरीके से हम और लिट्टियों को भी तैयार करेंगे। ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बहुत जल्दी रेडी भी हो जाता है। और आप में से किन किन को मतलब ये <laughs> आती है लिट्टी बनाने की रेसिपी, कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप किस तरीके से बनाते हैं। और देखिए इसी तरीके से, और ये बहुत ही खास्ता बन के तैयार होता है, बहुत टेस्टी लगता है खाने में। आप इसे आराम से बना सकते हैं, इसमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है और बहुत जल्दी रेडी हो जाता है। बस जितना टाइम लगता है सिकने में लगता है इसके अंदर कुकर में। और तैयार हो गए हमारे सारे। अब इसके अंदर देखिए कुकर भी गर्म हो गया है, अब इसके अंदर हम डाल देंगे और फ्लेम को लो कर देंगे थोड़ा। ज़्यादा तेज़ मत रखिएगा वरना जितनी लिट्टी डाली हुई है सारी की सारी जल जाएगी। अब इसके ऊपर हल्का सा हम घी लगा देंगे थोड़ा सा, ताकि ये नीचे से चिपके नहीं। और आप इसे थोड़ा दूर दूर पे ही रखिएगा क्योंकि थोड़ा इसका साइज़ भी बड़ा होता है ना, इसलिए, वरना ये चिपक जाएगी आपस में। अब देखिए हम खोल के इसे पलट लेंगे सारी लिट्टियों को। देखिए थोड़ा थोड़ा इसका कलर चेंज होने लगा है, ये पकने लगा है और ये बहुत जल्दी रेडी हो जाता है और बच्चों को बहुत पसंद आता है, घर में बड़ों को भी बहुत अच्छा लगता है और बहुत जल्दी रेडी हो जाता है बिना तंदूर और बिना ओवन के। बहुत खास्ता लिट्टी तैयार होती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप ये वीडियो, अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो का लाइक ज़रूर कीजिएगा और अच्छी ना लगे तो इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन <laughs> लाइक ज़रूर कीजिएगा अगर अच्छी लगे तो। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए इस तरीके से हम मिलाते हुए लिट्टियों को तैयार कर लेंगे। अब एक बर्तन में हम घी निकालेंगे। मैं कटोरी में घी निकाल रही हूँ और अब लिट्टियों को इसके अंदर हम डुबो देंगे। देखिए अच्छे से डुबो के अब इसके अंदर से हम निकाल के प्लेट में सर्व करेंगे खाने के लिए। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है।
और आपका तो मन ही नहीं भरेगा, आप खाएँगे तो इतना टेस्टी लगता है। और इसे हम धनिया की चटनी और टमाटर, बैंगन और आलू के चोखे के साथ सर्व कर रहे हैं गर्मा गर्म। आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ ही में नोटिफिकेशन बेल बटन को भी दबा दे ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसी तरह की और रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को फॉलो कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हर हर महादेव।